नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बथुआ की बहुत ही बढ़िया एकदम स्वादिष्ट रेसिपी। जो बथुआ नहीं भी खाते हैं वो भी बहुत ही मन से बथुआ खाने लगेंगे, क्योंकि सर्दियों में बथुआ बहुत ही ज़रूरी होता है फ्रेंड्स खाना। तो हम लोग जब इसकी सब्जी बनाएं या दाल बनाएं तो बच्चे या जिसको बथुआ नहीं खाना पसंद है वो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, बल्कि इसे देखते ही कहते हैं अरे ये नहीं खाएंगे, कुछ और बनाना चाहिए था। तो चलिए आज लाई हूँ बथुआ की एकदम नई और मज़ेदार रेसिपी। तो सबसे पहले हमने बथुए को काट लिया है, उसको अच्छे से हम धोएंगे। तो यहाँ पे बथुआ धोने के लिए मैं आपको बता रही हूँ, इस ट्रिक्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। सीधे अगर आप इस तरीके से डिलैया में टोटी के नीचे से धोएंगे ना तो ये बिल्कुल भी मिट्टी इसकी निकलेगी नहीं। इसको हमें डुबो डुबो कर धोना है। तो या तो आप इस तरीके से बड़ा पतीला ले लीजिएगा और इसको हम दबाते हुए फुल इसका पानी भरेंगे और इस तरीके से निकाल के डिलैया में रखेंगे। इस प्रोसेस को हमें दो से तीन बार करना है तो इसकी सारी मिट्टी निकल जाएगी, या फिर बाल्टी में भी धो सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से धो लिया है और एक मिक्सी का जार ले लिया है। तो अच्छे से इसमें मिट्टी बहुत होती है, इसको धोना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए मिक्सी में इसे डाल देते हैं और इसको हम पीस लेंगे। तो सारे ही बथुए को मैंने डाल दिया क्योंकि मेरा जार बड़ा है, और साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है और चार हरी मिर्च इसमें डालेंगे, उसको हम पीसेंगे। तो यहाँ पे आप अपने अनुसार हरी मिर्चें कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ी सी ये चटपटा ही अच्छा लगता है तो मैंने इसीलिए चार हरी मिर्चें डाली हैं। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने पानी डाला था ताकि ये बढ़िया स्मूथ और एकदम फाइन पेस्ट बन करके तैयार हो जाए। तो चलिए भाई इसको हम निकाल लेते हैं। एक जिसमें आप आटा लगाएंगे ना उस तरीके का भी ले सकते हैं, इस तरीके का बोल भी ले सकते हैं। तो चलिए सारे ही पेस्ट को हम निकाल लेंगे फ्रेंड्स। ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी आटा ले लिया है। तो मैंने कटोरी के हिसाब से ही लिया है क्योंकि ये नाश्ते में बनने वाला है ना, तो मैं यहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी में ले रही हूँ। आप चाहे तो इसको थोड़ा भी ले सकते हैं। तो चलिए भाई इसमें सबसे पहले हम नमक डाल देंगे और इसके बाद में हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा जीरा। आप अगर अजवाइन पसंद करते हो तो जीरे को स्किप कर दीजिए और अजवाइन डाल दीजिएगा। साथ में मैंने थोड़ी सी हींग डाल दी है और जार में थोड़ा बहुत पेस्ट हमारा लगा है तो इसी में मैंने पानी डाल के इसको घुमा दिया है।
ताकि हमारा कुछ भी वेस्ट ना हो। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसमें इसका आटा लगा लेंगे। अगर आपको पानी की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ रही, अगर आटा कम लेंगे तो आप बिल्कुल भी पे मिक्सी के जार में पानी मत डालिएगा और इसको ऐसे ही गूंद सकते हैं। तो मैंने ज़्यादा लिया है तो थोड़ा सा मुझे पानी डालने की यहाँ पे ज़रूरत पड़ी है। तो चलिए इसको अच्छे से मसलते हुए हम इसका आटा लगाएंगे, क्योंकि आटा जितना बढ़िया लगाएंगे ना उतना ही फूला फूला हमारा नाश्ता बन करके तैयार होगा। तो चलिए अच्छे से मसलते हुए इसको बढ़िया से गूंदेंगे और बढ़िया सा सॉफ्ट सा आटा लगा करके तैयार करेंगे। तो जैसे हम नॉर्मल पूड़ी या रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना, बस उसी तरीके से हमने आटा लगाया है। तो पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा या फिर पेस्ट में सीधे आटा डालिएगा। तो चलिए इसको हम कवर करके रेस्ट करने के लिए 10 मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हम आटे को 10 मिनट के लिए रख दिया था। आटा अच्छे से हमारा फूल गया यानी सेट हो गया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल डाल करके कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक कढ़ाई अच्छे से गर्म होगी तब तक हम यहाँ पे इसकी छोटी छोटी लोइयाँ काट लेते हैं। तो थोड़ा सा आटा मैंने सूखा हाथ में लगा लिया है और इस तरीके से हम गोल गोल लोइयाँ इसकी काट करके तैयार कर लेंगे। तो थोड़ी हमें नाश्ता बनाने में जल्दी हो जाएगी। तो चलिए भाई, इस तरीके से हमने छोटी छोटी ही लोइयाँ काटी है, क्योंकि ये नाश्ता जो बनाएंगे ना, यानी हम बना रहे हैं bathua ki pudi, तो बहुत ही ज़्यादा पतली पतली जब हम बनाते हैं ना तो ये बहुत ही अच्छी लगती हैं खाने में। अगर आप इनको मोटा मोटा बना लेंगे तो पूड़ियाँ उतनी टेस्टी नहीं लगती है, यानी जो क्रिस्पनेस आनी चाहिए ना पूड़ी में वो नहीं आती। ये मेरा पर्सनल अनुभव है, इसलिए मैंने आपको बताया। जितनी पतली पूड़ियाँ बनाएंगे उतनी ही स्वादिष्ट पूड़ियाँ बनेंगी। तो इसमें हमने नमक डाला, हरी मिर्च डाली है, अदरक डाली है, इस वजह से पूड़ियाँ हमारी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेंगी। तो चलिए एक लोई उठा लेंगे। तो हमने थोड़ी थोड़ी लोइयाँ करके यहाँ पे काट लिया है और सूखा आटा लगाते हुए हम इसे बढ़िया तरीके से बेलेंगे। तो आपसे मैंने पहले ही बताया कि इसको पतला पतला ही बेलना है। तो चलिए थोड़ा आटा और लगाएंगे। यहाँ पे हम परथन लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पे हमें आने वाली नहीं है। तो चलिए हम इस तरीके से बेलेंगे, लेकिन ध्यान इस बात का रखिएगा कि इसे हमें थोड़ा सा पतला ही रखना है। तो चलिए हम इस हिसाब से हमने बेल ली है। साइज़ आप अपने अनुसार छोटा बड़ा कैसा भी कर सकते हैं, लेकिन पतला रखना है। तो चलिए इसी तरीके से मैं आपको एक और पूड़ी बेल करके बता देती हूँ। बिल्कुल भी ये चिपकती नहीं है और अगर थोड़ा बहुत चिपकती भी है तो सूखा आटा यहाँ पे हम लगाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी।
तो चलिए इसी तरीके से मैंने दूसरी पूड़ी भी आपको बेल करके बता दी है। तो इस तरीके से जब हम बथुआ की पूड़ियाँ बनाते हैं ना तो बच्चे भी बहुत ही एंजॉय करके खाते हैं। तो चलिए इसी तरीके से मैंने दोनों पूड़ियाँ बेल ली हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक छोटी सी पूड़ी डाल करके देखेंगे कि तेल हमारा अच्छे से गर्म है या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे रखा था, ये बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तेल, तो इसीलिए मैंने थोड़ी सी पूड़ी डाल करके छोटी सी पहले देख ली। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म है, अब इसमें हम डालेंगे अपनी पूड़ियाँ। तो यहाँ पे मैं दो दो पूड़ियाँ करके डालूँगी फ्रेंड्स, आप देखेंगे बहुत ही जल्दी ये फूल करके तैयार होती हैं। देखिए एक सेकंड भी नहीं लगा, ये कितनी बढ़िया तरीके से फूल करके तैयार हुई हैं। तो देखिए कितनी फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन करके तैयार हो रही हैं। तो बस अलटते पलटते हुए इन्हें हम सुनहरा होने तक सेक लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो इसको नाश्ते में आप ज़रूर बना करके खाइएगा। देखिए बहुत ही ज़्यादा फूली फूली बनी है। तो चलिए इसी तरीके से हम और डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये फूलती इसीलिए हैं क्योंकि हम इन्हें बहुत पतला पतला बेलते हैं। तो जितना पतला बेलेंगे ना उतनी ही फूली फूली आपकी जो है पूड़ियाँ बन करके तैयार होंगी। और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा चटपटी हैं क्योंकि हमने इसमें बहुत ही सारी चीज़ें डाली हुई हैं। तो ज़्यादा चीज़ें तो नहीं डाली हैं, लेकिन अदरक हरी मिर्च डालने से इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद ये आएंगी और पता भी नहीं चलेगा कि हमने बथुए की पूड़ियाँ बनाई हैं। बच्चों तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करके ये खाएंगे। तो आप एक पूड़ी भी डाल सकते हैं, अगर आपको दो पूड़ी डालने में दिक्कत हो तो एक एक पूड़ी डाल करके भी इन्हें सेक सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये फूल जाती हैं। तो जैसे ही मैं डाल रही हूँ वैसे ही ये फूलती जा रही हैं। तो चलिए भाई एक एक करके भी आप बना सकते हैं या दो दो करके भी बना सकते हैं। तो देखिए अपने आप ही ये बहुत ही जड़ी जल्दी फूल जाती हैं। तो चलिए अलटते पलटते हुए जैसे जैसे ये सिकती जा रही हैं हम इन्हें निकालते जाएंगे। तो इसको भी हम सेक लेंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे बैचेस को सेक करके तैयार कर लेंगे। तो इनको गोल्डन करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, बहुत ही क्रिस्पी एक पूड़ियाँ बनती हैं। तो जो हल्की हल्की सेकते हैं ना वो खाने में टेस्टी नहीं लगती है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से जब गोल्डन कोटिंग आ जाती है ना पूड़ियों में तो पूड़ियाँ बहुत ही बढ़िया लगती हैं। तो चलिए इसी तरीके से हमने सभी पूड़ियों को बना करके तैयार कर लिया है और बाकी की जो बची हुई आटा रखा है ना तो उसको मैं बाद में सेकूंगी। तो चलिए इतनी पूड़ियाँ मैंने सेक ली हैं, बहुत ही नरम नरम मुलायम फूली फूली हमारी सभी पूड़ियाँ बन करके तैयार हैं। तो इसको आप दही के साथ एंजॉय करें, क्योंकि बथुआ गर्म होता है और दही के साथ में ये बेस्ट ऑप्शन है नाश्ते में। तो इस पूड़ियों के साथ आपको सब्जी की कोई भी ज़रूरत नहीं है, दही भी ले सकते हैं या फिर बथुए का रायता भी बना सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा अचार मैंने ले लिया है, बहुत ही बढ़िया हमारी पूड़ियाँ बनी हैं। तो थोड़ा सा पेस्ट जब हमने बथुआ पीसा था ना, तो वो निकाल लें और दही में मिला लें। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी नरम नरम हमारी bathua ki pudi बन करके तैयार हुई है। देखिए कितनी पतली, कितनी सॉफ्ट सॉफ्ट बनी हुई हैं। तो चलिए भाई मैं इसे आपको खा करके बताती हूँ, तभी तो मैं आपको बता पाऊँगी कि ये कैसी बनी है। तो चलिए भाई जो भी रेसिपी मैं बनाती हूँ उसे खा करके ज़रूर आपको बताती हूँ। हम्म, मज़ा आ गया फ्रेंड्स, आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।